Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट और दमदार वीडियो में आप देखेंगे भारत की दो मुस्लिम बहादुर बेटियों को। एक तरफ आप देखेंगे मशहूर पत्रकार यास्मीन हफीज जी को, उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके इसे लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम आपके लिए चैनल पर डाल चुके हैं जिसे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था, तो इसे भी अंत तक देखें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
यहाँ पर जो दुर्नीतियां हो रही हैं, जो यहाँ पर घपलाबाजी हो रहा है, जो यहाँ पर संविधान को ना मानने की कसम तृणमूल खा करके रखा है, अगर इसकी बात हम पार्लियामेंट में नहीं उठाएंगे तो शायद पश्चिम बंगाल धीरे धीरे फरहाद हकीम के हिसाब से मिनी pakistan बन जाएगा। और सेवेंटी परसेंट तो मुगलिस्तान बन चुका है। पर कुछ जिहादी जिहादन औरतें, महिलाएं और कुछ जिहादियों की वजह से हम बहुत परेशान हैं पश्चिम बंगाल में। और वो जिहादन और जिहादी अगर अस्सी परसेंट टी एम सी में है तो बीस परसेंट वो जिहादन और जिहादी B J P party party office में भी है, जिनके काफी अच्छे रिलेशन और कनेक्शन टी एम सी वालों से हैं और पैसे के लोभ और लालच में उन्होंने अपना अस्तित्व बेच दिया है। सौमित्रो खान ने जो बात रखी है वो रियलिटी रखी है। सौमित्रो खान ने जो बात रखी है वो जीरो ग्राउंड की रियलिटी और सच्चाई को उन्होंने पार्लियामेंट में रखा है। सौमित्रो खान ने जो बात कहा है उसमें सौ फीसदी सच्चाई है, वन परसेंट भी कुछ भी उसमें if and but नहीं लगाया जा सकता है। आज पश्चिम बंगाल में अगर कोई विजिट करे और सही से इन्वेस्टिगेशन के लिए बिना अमिताभ चक्रवर्ती और जगन्नाथ चैटर्जी से मिले, अगर वो वाकई में इन्वेस्टिगेशन करना चाहता है कोई सेंट्रल कमेटी का टीम, तो उनको पता चल जाएगा कि सबसे पहले डायमंड हार्बर पे घुसपैठियाओं को पकड़ने का का केस मैंने कलकत्ता हाई कोर्ट में डाला था और आज तक डायमंड हार्बर के पुलिस ऑफिसर्स उसका रिप्लाई कलकत्ता हाई कोर्ट में नहीं दे पा रहे हैं। जितने इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन मैंने कलकत्ता हाई कोर्ट को दे दिया है वो पुलिस छुपाने के चक्कर में लगा हुआ है। और मैंने पूरा दावा रखा है, वहां पर अपनी जिम्मेदारी ली है कि डायमंड हार्बर अभिषेक बनर्जी के क्षेत्र में बहुत सारे घुसपैठियां हैं जो बांग्लादेश से आकर के रह रहे हैं और जिसमें भारी भरकम मेजोरिटी ट्रांसजेंडर्स की भी है जो बांग्लादेशी हैं और यहाँ आने के बाद मर्डर करते हैं और बहुत सारे क्राइम करते हैं और उसके बाद फिर बांग्लादेश भाग जाते हैं क्राइम करके। तो इसका मतलब है कि यहाँ की राज्य सरकार बांग्लादेश से सिर्फ घुसपैठियों को नहीं बुला रही है बल्कि क्रिमिनल्स को भी बुला करके यहाँ पर पालती पोसती है, रोटी वोटी देती है और उसके बाद फिर क्राइम करवाने के बाद भगा भी देती है आराम से और केस झूलता रहता है।
आराम से झूलता रहता है। अक्यूज कभी अरेस्ट ही नहीं होता है, क्योंकि अक्यूज अरेस्ट होगा कैसे? मर्डर करके जो निकला है वो अरेस्ट होगा कैसे? वो तो बांग्लादेश भाग चुका सरकार की मदद से। और शर्म आनी चाहिए भारतीय जनता पार्टी के अमिताभ चक्रवर्ती और जगन्नाथ चैटर्जी और इन दोनों का तलवा चाटने वाले नेता, बीजेपी के नेताओं को, जो इस राज्य की सुरक्षा ना करने के बजाय, जो संविधान की सुरक्षा ना करने के बजाय, जो इस यहाँ के रहने वाले वासियों की सुरक्षा ना करने के बजाय अमिताभ चक्रवर्ती और जगन्नाथ चैटर्जी का तलवा चाटते हैं। शर्म आनी चाहिए, चुल्लू भर पानी में डूब करके मर जाना चाहिए। कैसे माँ बाप हैं इन महिलाओं के, जो करती है, पट्टा पहनती है भारतीय जनता पार्टी का और तलवा चाटती है अमिताभों का, जिसने पश्चिम बंगाल के के लिए कुछ नहीं किया। मोदी जी आएंगे तो बगल में फोटो जरूर खिंचाएंगे, अमित शाह जी आएंगे तो किसी को सटने नहीं देंगे, हम ही फोटो खिंचाएंगे। लेकिन इस राज्य के लिए आपने कौन सी भूमिका निभाई है ये तो बता दीजिए पहले। आपने इस राज्य के महिलाओं को बचाने के लिए क्या किया है वो तो बताइए पहले। अरे नाजिया को दुश्मन नाजिया को दुश्मन समझने वाले, पहले ये तो बताओ कि तुम इस राज्य के कितने बड़े दुश्मन हो। देखिए ये तालिबानी रूल, मैं in brief, in synopsis, in short आपको एंड में इतना ही कहूंगी कि ये पाकिस्तानी कानून और ये तालिबानी चरित्र पश्चिम बंगाल में उस वक्त तक खत्म नहीं होगा जब तक भारतीय जनता पार्टी के पूरे नेतृत्व को सफल करके एक नई टीम यहां पर नहीं बैठाई जाएगी। आज अगर कूच बिहार और उत्तर दिनाजपुर चोपड़ा वाले इंसिडेंट पर अगर ये मुझे दे दिया जाता ये ये पूरा काम, मैं आज आपको यहाँ पर नहीं मिलती न्यूज पे, मैं वहीं पर मिलती बैठी थी कि जब तक इंसाफ नहीं दोगे तब तक मैं यहाँ से हिलने वाली हूं नहीं। जरूरत पड़ता तो वहीं पर मैं अपना बोरिया बिस्तर बिठा बिछा लेती, उसी मैदान में ही, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
तो जिस तरह का आप सूरत हाल बता रही हैं, चाहे वो सियासत के अंदर जो खेल चल रहा है वो, चाहे वो समाज में जिस तरह का हाल है वो आप जो बता रही हैं, बद से बदतरीन हो रहा जा, होता जा रहा है। और अब जैसे कि बीजेपी एमपी सौमित्रा खान ने जो खुलेआम पार्लियामेंट में खड़े होकर उन्होंने स्टेटमेंट ये सारा दे दिया है, उसके बाद भी अगर देश जागरूक नहीं हो रहा है, उसके बावजूद भी अगर इसके ऊपर कोई बात नहीं हो रही है, कोई वाद विवाद नहीं हो रहा है, तो फिर आप इसमें किसकी गलती देखेंगे? क्योंकि आगे जाकर ये बदतरीन हालात, ये रेडिकलाइजेशन जो क्राइसिस पनप चुका है वहां पर, और ये एक्सेसिव मुस्लिम अपीजमेंट पॉलिटिक्स जो चल रही है वहां पर, तो इसका खामियाजा तो पूरे देश को भुगतना पड़ेगा ना।
नहीं नहीं, मेरे हिसाब से आर्टिकल तीन सौ पैंसठ के हिसाब से यहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए।
क्योंकि ओबीसी सर्टिफिकेट का डेटा जो है,
तो आप भी आप भी राष्ट्रपति शासन आप भी राष्ट्रपति शासन को सपोर्ट कर रही हैं, क्योंकि इसको लेकर काफी बात हो रही है।
हाँ, क्योंकि एनसीआरसी का डेटा ममता बनर्जी सबमिट नहीं कर रही हैं केंद्र को, ओबीसी सर्टिफिकेशन का डेटा ममता बनर्जी सबमिट नहीं कर रही हैं। उसके बाद सौ दिन का जो एम्प्लॉयमेंट का जो एक वो निकला था स्कीम, उसका डेटा वो सबमिट नहीं कर रही हैं। उसके बाद आमफन के समय में जो पैसा दिया गया था उसका डेटा वो सबमिट कर नहीं रही हैं। उसके बाद फिर उज्ज्वला योजना से लेकर के, जनधन योजना से लेकर के, स्वच्छ भारत अभियान योजना से लेकर के जितने भी पैसे आए हैं उसका डेटा ममता बनर्जी साहिबा जो है वो सबमिट कर नहीं रही है। So as per my opinion, as per my thinking, article three sixty five के हिसाब से आ, बिल्कुल आ, तुरंत राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए और भारतीय जनता पार्टी पार्टी ऑफिस के अंदर डायरेक्ट एंट्री किसी दस लोगों की कमेटी बना करके केंद्र की सरकार को भेजना चाहिए और उनके ऊपर एक कमीशन बैठा करके इंक्वायरी करनी चाहिए, उनका फोन जब्त कर लेना चाहिए, उनकी प्रॉपर्टी की दलीलें जब्त कर लेनी चाहिए, जिसका दस दस वॉल्वो बस है अमिताभ चक्रवर्ती का वो जब्त कर लेना चाहिए और पूछना चाहिए कि भैया इतना पैसा लाए कहाँ से, लाए कहाँ से। मैं सिर्फ टी एम सी के बारे में बात नहीं कर रही हूँ, मैं बीजेपी के बारे में भी बात कर रही हूँ। मेरी जनता के विरोध में जो कोई भी खड़ा होगा मैं उसके खिलाफ बोलूंगी, चाहे वो बीजेपी का ही क्यों ना हो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मेरे घर का चूल्हा किसी का तलवा चाटने से नहीं नहीं चल रहा है, मेरी मेहनत से चल रहा है।
और नाज़िया जी, जवाबदेही तो बनती है ना, अगर देश में कुछ भी होता है तो उसका जवाब प्रधानमंत्री से मांगा जाता है, लेकिन अगर किसी राज्य में कुछ होता है तो उसकी जवाबदेही वहां की राज्य सरकार के ऊपर बनती है। और जैसे आपने कहा, इस देश के अट्ठाईस राज्यों में आपने शुरुआत ही इस बात से की कि आप एक इस्लामिक स्टेट में मेरा welcome कर रही हैं, तो ये सुन के भी बड़ी आपने आप में अजीब बात लगती है कि देश, जब हम संविधान की बात कर रहे होते हैं तो संविधान के ऊपर जाके ये चीजें इस तरह के, कोई तालिबानी शासन की बात कर रहा है, कोई इस्लामिक राष्ट्र की बात कर रहा है, तो ये जवाबदेही। और खासकर मैं इस बात को भी पॉइंट यहाँ करूंगी कि जो वहां पर जो इस वक्त सरकार है वहां की, तो उसकी जो सांसद होती हैं वो बहुत ही इंग्लिश में, इंग्लिश की टांग तोड़ते हुए जब वो संसद में कुछ बोल रही होती हैं, कोई चर्चा कर रही होती हैं, बहुत ही स्टाइलिश उनका लुक होता है, बहुत ही मॉडर्न मॉडर्निटी के साथ वो अपने आप को वहां प्रेजेंट कर रही होती हैं। और जो खस्ता हालात और खतरनाक रेडिकल हालात बन रहे हैं उस पर तो वो कोई बात ही नहीं कर रही है। तो महिला को ही महिला की फिक्र नहीं है, तो सारी और पूरा देश जो है वो इस पे मौन है। पार्लियामेंट में भी इस पे बात उठ चुकी है। तो एक अकेली आवाज, आपकी आवाज कोई बदलाव कर पाएगी? एक अकेले आपके बोलने से फर्क पड़ पाएगा? आपकी बात ऊपर तक पहुंच पाएगी? आपको यकीन है?
पहले मैं यास्मीन आपको एक चीज बताना चाहती हूँ कि महिला दो तरीके की होती है। एक जिसके पट्टे पर और जिसके कमर पर कोई भी मर्द हाथ रखे उनको एहसास ही नहीं होता है कि अच्छा कोई मर्दों ने हाथ रखा है, क्योंकि वो बहुत यूज्ड टू होती हैं रखवाते रखवाते। और एक वो होती हैं कि कोई अगर तिरछी नजर से भी देख ले तो उनका जंग स्टार्ट हो जाता है कि क्यों देखा,
हम्म।
क्यों देखा उसने।
तो आप जिस स्टाइलिश महिला की बात कर रही हैं, उनको महिला के सम्मान का की फिक्र तब होती जब उनको लगता या उनकी अपनी जिंदगी में कोई सम्मानित उनका उनका खुद का ऑरा होता, तो उनको फर्क नहीं पड़ेगा।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह यास्मीन हफीज और नाज़िया इलाही खान जी का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपसे लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.